दोस्तों, ये है Toshiba का नया OLED smart TV. ये 50 इंचेस का 4K smart TV है, डिजाइंड इन Japan और मेड इन India. तो इस टीवी का मॉडल नंबर है C450 50 inches. ये डोल्बी एटमॉस, Dolby Vision और voice control plus dual band WiFi support के साथ में आता है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसकी Unboxing कर लेता हूँ और इसका setup कर लेते हैं। अगर आप ये टीवी खरीदते हैं तो आपको इंस्टॉलेशन फ्री में मिलने वाला है, तो इंस्टॉलेशन खुद ना करें। बॉक्स में आपको ये कुछ बुकलेट्स मिलने वाला है। वैसे जो टीवी है ये टू इयर्स की वारंटी के साथ में आता है। वारंटी कार्ड यहाँ पे दिया हुआ है। अंदर दो स्टैंड है और ये जो स्टैंड है ये प्लास्टिक का बना हुआ है। लुक्स काफ़ी बढ़िया है, मेटालिक फिनिशिंग के साथ में। ये कुछ स्क्रूज दिया हुआ है स्टैंड को लगाने के लिए। ये है पावर कॉर्ड, ये है रिमोट। ये ट्रेडिशनल रिमोट की तरह दिख रहा है। इस पर बहुत सारे बटन्स है। वैसे आज की तारीख में बहुत सारे जो टीवीज़ है ये स्मार्ट रिमोट के साथ में आता है, लेकिन ये स्मार्ट रिमोट भी है। और वैसे भी बहुत सारे लोग जो हैं वो अभी भी ट्रेडिशनल रिमोट्स प्रेफर करते हैं, तो इसमें दोनों है। और यहाँ पे देखिए स्पेशल डेडिकेटेड बटन्स दिया हुआ है बहुत सारे एप्लीकेशंस के लिए, जिसमें नेटफ्लिक्स है, Apple TV plus, YouTube, Amazon Prime वगैरह वगैरह। रिमोट के लिए बैटरीज भी बॉक्स में दिया हुआ है। तो जो पावर कॉर्ड है उसे आपको यहाँ पर पीछे की तरफ लगाना है और इस साइड पर बहुत सारे पोर्ट्स दिया हुआ है, मेन पोर्ट्स। लेकिन बैक साइड पर देख सकते हैं कि एवी पोर्ट भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पर लैन पोर्ट है, डिजिटल ऑडियो आउट पोर्ट है, एंटीना पोर्ट है दो, एचडीएमआई के तीन पोर्ट्स दिया हुआ है 4K at 60 hertz support के साथ में, और कुछ कॉमन इंटरफेस है। HDMI port वन जो है ये ई आर्क सपोर्ट के साथ में आता है और यूएसबी के दो पोर्ट्स यहाँ पे दिया हुआ है। तो जो पोर्ट्स है ये इजीली एक्सेसिबल है। तो चलिए मैं इसका setup कर लेता हूँ और जब तक ये setup हो रहा है मैं आपको बता दूँ कि Toshiba टेलीविजन जो है ये ऑफिशियल टीवी पार्टनर है यूरो कप 2024 का इन जर्मनी। तो यहाँ पर सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा कि मैं ये जो क्यूआर कोड है इसे स्कैन करके मोबाइल यूज़ करके इंस्टॉलेशन करूँ। यहाँ पर मुझे ये जो VIDAA smart TV application है इसे इंस्टॉल करना पड़ेगा, तो मैं ये इंस्टॉल कर लेता हूँ। इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये काफ़ी अलग है। इसमें VIDAA ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी सिक्योर है, सेफ है और इंट्यूटिव है। तो फिलहाल जो setup प्रोसेस है ये चल रहा है। ये टीवी एप्पल एयरप्ले और होम किट सपोर्ट के साथ में आता है। बिल्ड और फिनिशिंग इसकी काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए बैक साइड से ये ऐसा दिखता है। ये काफ़ी हद तक स्लिम भी है। वैसे अगर आप चाहें तो इसे वॉल माउंट कर सकते हैं, लेकिन स्टैंड पर भी ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसकी जो बॉडी है ये प्लास्टिक ही है, टफ मटेरियल यूज़ किया गया है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो ये देखिए ये है इसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस। अभी जो टीवी है इसका ऑपरेटिंग सिस्टम काफ़ी अलग है, लेकिन देख सकते हैं कि ये बहुत सारे जो इम्पोर्टेंट एप्लीकेशंस हैं जैसे कि नेटफ्लिक्स है, प्राइम वीडियो, एप्पल टीवी, यूट्यूब, ये सारे एप्लीकेशंस सपोर्ट करता है, बहुत सारे हैं। और क्योंकि Toshiba यूरो कप का ऑफिशियल पार्टनर है यहाँ पे देखिए लेटेस्ट जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर ऊपर जो सेटिंग्स के ऑप्शंस है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसका जो ओएस है ये काफ़ी अलग है। तो यहाँ पे देखिए ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर कोई फर्मवेयर अपडेट आएगा तो यहाँ से आप उसे अपडेट कर पाएंगे। ये QLED TV है, लेकिन मार्केट में L C D TVs, L E D TVs और QLED TVs available है। तो एल सी डी की जो क्वालिटी है वो एक तरह से बजट फ्रेंडली टाइप की है। सस्ते जो टीवीज़ है वो L C D screens use करते हैं। उसके बाद में आता है एल ई डी, जिसकी क्वालिटी एल सी डी के कंपैरिजन में बेहतर है। लेकिन ये है QLED, और QLED की जो क्वालिटी है ये एल सी डी और एल ई डी के कंपैरिजन में काफ़ी बढ़िया होती है। picture quality बहुत ही बढ़िया है। एक तो QLED panel है, उसके अलावा इसमें Toshiba का proprietary Regza engine Z R use किया गया है। प्लस ये रेग्जा ऑडियो सपोर्ट के साथ में भी आता है। picture quality से मैं वाकई में काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ, और इसका जो व्यूइंग एंगल है ये भी काफ़ी बढ़िया है। तो हर एक एंगल से आपको जो स्क्रीन है ये काफ़ी बढ़िया दिखने वाला है, विजिबल है। इस टीवी पर आप नेटफ्लिक्स डेफिनेटली यूज़ कर पाएंगे। ये 4K TV है और देख सकते हैं कि बहुत सारे जो कंटेंट है, जैसे कि ये, ये 4K में अवेलेबल है। वैसे जो टीवी है ये Dolby Vision सपोर्ट के साथ में भी आता है, और जो कंटेंट Dolby Vision सपोर्ट करते हैं, देख सकते हैं कि ये जो कंटेंट है ये सपोर्ट कर रहा है। तो ये जो कंटेंट है Dolby Vision सपोर्ट के साथ में मैं इस टीवी पर देख पाऊंगा। तो यहाँ पर बेसिकली आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं वॉइस असिस्टेंट के लिए। आप VIDAA OS को सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास अमेज़ॉन एलेक्सा है तो उसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं। वैसे मैंने अमेज़ॉन एलेक्सा सेलेक्ट किया है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसके अलावा Google smart home, Alexa option available है। तो picture quality नो डाउट बहुत ही बढ़िया है, और ये 4K अपस्केलिंग भी सपोर्ट करता है। इनकेस अगर आप कोई ऐसा कंटेंट प्ले कर रहे हैं जो कि 4K में नहीं है तो उसे अपस्केल करने वाला है। और sound quality की अगर बात करें तो ये देखिए
You're the guy from the bar.
sound quality बहुत ही बढ़िया है, और जो वॉल्यूम है ये भी काफ़ी लाउड है।
I am. The way you bite. How did they even arrest you?
मैंने देखिए 17 पे रखा हुआ है, फिर भी ये काफ़ी लाउड है। इतना वॉल्यूम इस रूम के लिए ठीक है, 13। तो sound quality as well as जो picture quality है, इससे मैं काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ। ये गेम मोड फीचर के साथ में variable refresh rate, HDR10+ support के साथ में और ए आई पी क्यू सपोर्ट के साथ में भी आता है। ये जो ए आई पी क्यू है ये बेसिकली ए आई फीचर है जो कि जो picture quality है इसे एनहेंस करता है ए आई एल्गोरिदम यूज़ करके। तो ये जो QLED TV है ये तीन साइजेस में अवेलेबल है, 43 इंचेस, 50 इंचेस और 55 इंचेस। टीवी की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, 1200 प्लस परफॉर्मेंस टेस्ट से गुजर चुका है, 3000 किलोमीटर्स ट्रांसपोर्टेशन टेस्ट और एक्सट्रीम टेम्परेचर्स के लिए भी इसे टेस्ट किया गया है, माइनस थर्टी डिग्री से लेकर सिक्सटी डिग्रीज तक। तो स्पेशल ऑफर्स भी अवेलेबल है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको जो प्राइसिंग है उसके बारे में जानकारी दे देता हूँ। 55 इंचेस का जो टीवी है ये आपको मिल सकता है थर्टी सेवन ट्रिपल नाइन में, 50 इंचेस का ये जो टीवी मैं यूज़ कर रहा हूँ इसका प्राइसिंग है तकरीबन थर्टी टू ट्रिपल नाइन और फोर्टी थ्री इंचेस का जो टीवी है उसका प्राइसिंग है ट्वेंटी सिक्स ट्रिपल नाइन। अब ये जो प्राइसिंग है ये कार्ड ऑफर्स के साथ में है। एडिशनल जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और लिंक भी दिया हुआ है जहाँ से आप ये जो प्रोडक्ट है इसे खरीद सकते हैं। ये टीवी आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। देखते रहिए।